है कि हम जोशने हैं तो ये मातवर्ण है के दरबार जो भी जाएगा वागेश्वर हो जाएगा तो टो कि मन धार हैं है यह जो डोस्तों राम राम जी तो आपका एक वार फिर से स्वाग थेख नए विडियो में दोस्तों तो आज मेरा अंतिम हिवागेश्व धाम में दसन दोस्तों मैंने कर लिए आसी रहा हम जाएंगे घर के लिए उससे पहले हम आज आपको दिखाएंगे बागेसर बाबा का घर हम उसी गाउं में उस गाउं को भी देखियो और आप बागेसर बाबा जी के घर को भी देखना थोड़ी देर में तो चलिए पहले दिखात और इस तरह के घर हैं ये कुछ देह पा रहे होंगे हुँ जो उसकी दूरिपे उनका घर है तो आज चाहर हो ओनके घर की ज़िए developed करेंगे कि इस तरह से भूंगते देख सकते हैं जिए Trump c कि रोड इस तरह का कुछ अभी वी कच्छा रोड है कि अब कभी में कुछ जगा यह तूड़ चुका है बच्चे भी यहां रेडिये का नंद लेते हुए देख सकते हैं बागेशर बाबाजी का गाउं बहुत ही प्राने टाइप के मकाना दोस्तों देख सकते हैं आप अभी भी मुझूद है प्राने टाइप के घर तो चलिए आगे चलते हैं फैसे मैं घर देख रहें दूर से जंटा दिखाई दे रहा है वही होगा बागेशर वाबाजी का घर अभी थोड़ी 200 मेटर के दूरी पर होगा हमारी दोस्तों मैं पहली बार जा रहा हूं बागेशर वाबा का घर देखने के लिए तेस तर भी गली जाती है हमें जाने इस गली की तरफ सामने कितना उच्छा पहाड भी देख सकते हैं आप वैसे बागेशर वाबाजी अभी है नहीं क्योंकि वो कथा के लिए गए हैं मतल्व कज एब गए हूँ हैं तो आज हमें दर्सनी होंगे पर हम आपको उनके घर के दर्सन कर वाएंगे आदि दोस्तों हम पारश बागेशर बाबाजी के घर के जो न्यू घर है उनका यहीं पर उनके माता पिता भाई रहते थे रहते हैं अभी भी देख सकते हैं आप एक गेट ही है छोटा सा जो कि हमने टीम में देखा था आज कि साकसाथ घर भी देख लिया और ये हैनिका बड़ा गेट देख सकते हैं कुछ दैलो भी बैठे हुए घर के पास ही तब पीछी से दिखाते थोड़ा और देख सकते हैं सातमीज सास्की प्रात्मी सालागणा और ये है इनका गष्ट बागेसर बाबाजी का खर लुआ कि देख सकते हैं जिंडा भी लगा हुए हनमान जी का अब बैठें हुए है देख सकते हैं आप यहां पर फोटो भी लगी हुई है बागर इसर वाबा जी की देख सकते हैं देखिए दोस्तो इस तरब से कुछ ऐसा दिखता है बागवेशर बाबाची कर अजी कखर यही प्याते हैं बाबा बागवे अपने माता पिता जी से मिलने के लिए जब भी धाम में होते हैं यह नहीं देख सकते हैं आप बागवेसर बावा भी का खर बहुत ही कुसूत कहरता दोस्तों